So guys, finally Hero की xtreme 125R launch हो चुकी है and as a Xtreme owner मैं आपको इस बाइक से रिलेटेड सारे पॉइंट्स बताता हूँ जिसके कारण आपको इस बाइक को सेगमेंट में अदर बाइक के रेस्पेक्ट में क्यों खरीदना चाहिए। सो यार ये बाइक तो सबसे पहले मोस्ट स्पोर्टियस्ट बाइक है अपने सेगमेंट में, लुक वाइज के हिसाब से 125 cc के सेगमेंट में, जिसकी look I must commit Xtreme 160R से भी ज़्यादा बेटर रखी गई है। एंड फीचर से स्टार्ट करें तो आपको इसमें LED projector headlight देखने को मिल जाती है जो कि अगेन सेगमेंट फर्स्ट है with again segment first LED indicators and tail light भी आपको LED में मिल जाती है। नीचे की ओर आपको 37 mm का टेलीस्कोपिक फोक मिलता है शोवा कंपनी की तरफ से एंड रियर में मोनोशॉक देखने को मिल जाती है। फ्रंट डिस्क की बात करें तो आपको 270 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है IBS और EBS unit के साथ, depending upon the customer need, with 130 mm का drum brake setup. Tank capacity आपको 11 लीटर्स की मिल जाती है। एग्जॉस्ट आपको करिश्मा वाले देखने को मिल जाते हैं जो कि इस गाड़ी को और चार चांद लगाने में हेल्प करता है। इस गाड़ी में आपको टैंक काउल भी देखने को मिल जाता है जिसमें इंग्रेव्ड 125R का स्टिकर लगा हुआ है। आपको इंजन काउल भी देखने को मिल जाता है एंड इंजन की बात ही कर रहे हैं तो आपको इस गाड़ी में 125 cc का एयर कूल्ड मोटर मिल जाता है जिसकी मैक्स पावर 11.5 PS की रहेगी एंड मैक्स टॉर्क 10.5 Nm का रहेगा with 5 speed gear box. Tyre size की बात करें तो आपको गाड़ी में 90 सेक्शन फ्रंट एंड 120 सेक्शन का रियर टायर मिलता है जो कि अगेन सेगमेंट फर्स्ट मिल जाता है। एंड फाइनली प्राइसिंग की बात करें तो बाइक आपको दो वेरिएंट में आती है। IBS variant की एक्स शोरूम प्राइसिंग 95,000 रखी गई है जो कि ऑन रोड आपको 1.10 लाख में देखने को मिल जाएगी और ABS unit की एक्स शोरूम प्राइसिंग आपको 99.5 की रखी गई है जो कि ऑन रोड आपको 1.15 से 1.20 लाख में देखने को मिल जाएगी। सो शोरूम में जैसे ये बाइक आती है मैं आपको फुल डिटेल रिव्यू देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। सो मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।